ऐसा कोई देश विश्व में नहीं है, जा इत्ती भार्षा है, इत्ती धर्म, इत्ती जातिया, इत्ती रसम, इत्ती देवी देवता है, इत्ती अनेकता कोई देश में नहीं है। जब पूरा विश्वत भारत की और देखता है ताजुब से देखता है कि ऐसा देश यह इत्ती अनेकता है इत्ती विबिनता है यह कैसे एक जंडे के नीचे खड़ा है यही हमारे भारत की संस्कृती है और यही कॉंग्रिस की संस्कृती है जो जोडने की संस्कृती है हम दिल जोडते हैं, संबन जोडते हैं, रिष्टा जोडते हैं आजादी के बाद बड़ी चुनौती थी कि अपने देश को कैसे एक रखा जाए सब समाज के साथ, सब धर्म के साथ कैसे सब के साथ अन्यार होए बाबा साब अंबेड कर दे हमें संबेदान दिया जिसमें प्रावधान है, प्रावधान है कि अगर किसी सांसत या किसी विधायक का निदन हो जाए तो उपचुराव होता है बाबा साब अंबेड करने कभी नहीं सोचा था बाबा साब अंबेड करने सौपना भी नहीं देखा था कि ऐसा दिन भी आएगा कि उपचुनाब सौधे बाजी से होना पड़े बोली बोलने से उपचुराब होना पड़े ये तो अब आप सब के जानकारी बे हैं मैं दोराना नहीं चाहता हूँ पर आज हमारा प्रजातन्त आज हैं ॅर्णूलां से किसे खिलवार किया जाए नव जवान इतने बड़ी संक्यय में यह हैं यह संब दान है आप के लिए यह प्रजातन्त अब के लिए बुद्ऱारे तो अपना जीवन काट लिए यह पर नव जवानों यह संभी दान है यह प्र यह प्रजातंत आपके लिए यह प्रजातंत क्या हम धंधंत बनाना चाहते हैं आगे तो जब सरपंच का चुनाव होगा बोली बोले ना सरपंच चुन ले ना सरपंच चुन लिया जाएगा गाउं में बोली हो जाएगी ये आज संसकार हमारे बीच में डाले जारे है मैं तो आपको साब्दान करना चाहता हूँ प्रजातंत में तो ये चुनाव आया है ये उपचुनाव केवल नहीं है ये चुनाव मद्य प्रदेश के भविशिका है और कैसा उपचुनाव है हमारे नौजवानों के भविशिका है हमारे किसानों के भविशिका है हमारे चोटे चोटे वेपारियों के भविशिका है और ये उपचुनाव जो हमारे ऊपर थोपा गया है इस उपचुनाव का माइने समझना है ये उपचुनाव में हमारे उमीदबार हेमन कटारेज जी के हार जीत का नहीं है कॉंग्रेस के हार जीत का नहीं है यह हार जीत है हर नौजवानों के भविश्य का हर किसान के भविश्य के हार जीत का चुनाव है चुनाव तो प्रजातत का उत्सब होता है यह कैसा उत्सब सौधेबादी का उत्सब हो ये बिकाउ उत्सब हो ये बोली बोलने का उत्सब हो ये कैसा चुनाब कैसा ये उप चुनाब है मैं पूछना चाहता हूँ और आप सबने तो ये बात पैचान ली अच्छी तरह पैचान ली खास करके मैं चम्बल में ये कहना चाहता हूँ कि मैं जानता हूँ कि चम्बल के खून में ये का खून गरम है लड़ सकता है पर भिक नहीं सकता मैं जानता हूँ कि चम्बल के पानी में तासीर में बगावत है पर गद्दारी नहीं है और जिसने चंबल से गद्दारी की है उसे चंबल कभी माफ नी करेगा 2018 में आपने ही फैसला किया था आपने फैसला किया था और कॉंग्रिस की सरकार बिठाई थी आपने बारतिय जन्ता पार्टी को घर बिठाया था शिवराइच सिंग को विदा किया था मद्द्देश की जन्ता ने ये फैसला किया था 2018 की नुवंबर में दिसंबर 2018 में मैंने शबत लिए पंद्रे मैंने में पंद्रे मैंने में डाई मैंने गए आचार साहिता और लोकसबा चुड़ाँ नहीं एक मैंना गया ये सौदेबाजी में मेरे पास साड़े ग्यारा महिने थे और हमने कॉंग्रेस के नीती और नियत का परीचे दिया कैसा प्रदेश हम पर छोड़ो गए थे जब बारतिये जन्ता बाटी ने कैसा प्रदेश हमें सौपा ऐसा प्रदेश जो किसानों की आत्म हत्में हमें नमबर वन ऐसा प्रदेश हमें सौपा जहां नौजवादों की बेरोजगारी में नमबर वन ऐसा प्रदेश सौपा जाम मैलां पर अत्याचार पर नमबर वन ऐसा प्रदेश हमें सौपा जहां ब्रस्टा चार में नमबर वन है ए्यासा प्रद्श हमें सौंप के में कौम सी चुनौति नहीं थी मेरे सामें हमारे किर्शिषी चैडिकी मद्ब्रद्देश की सटर्पगीश अरथ विस्ता किशी चैड़त नह दला आंड़ी थे आज हमारे किर techniques दूकान गाउं किसानों के साथ कैसे निया हैं उनको सही मूल कैसे मिले यह चुनाओती थी हमने शुरू बाप करी थी करदा माफ की और शिवराज सिंग जूट बोलते हैं अब 15 दन पहले तो खुदी सुईकार करना बढ़ा कि 27 लाग किसानों का करदा माफ हुआ है हमने पहले किस्ट में शु खाता बाले किसान थे उनका करदा माफ करने का भी हमने 2,6 रुस्ट का बचन दिया था दूसरी किस चल रही थी और हम बचन बंद हैं फिर से कांगरिस की सरकार बनेगी हम हर किसान का 2,6 रुपए तक का फसल माफ करेंगे हमें कर्षी जेजर्ट में नई कराम कि पर ला यह तो साथ के दिया है कि कॉंग्रेस सरकार बनेगी हम कानून बनाएंगे कि समर्थन मुल्ले से कम अगर कोई खरीदेगा ये अपराद होगा उसे दंडित किया जाएगा उसे सजा दी जाएगी कि आज क्रिशी छेटरी हमारा बन्याद है अगर किसानों के जेब में पैसा है तभी तो उसका बच्चा अच्छी पढ़ाई कर सकता है तो आज हम अपने क्रिशी छेटर में मजबूती लाने का जो हमने प्रयाश शुरू किया ता हम फिर से शुरू करेंगे सबसे बड़ी चिंता नौजवानों की है आज का बेरोजगार नौजवान जो भटक रहा है यही निर्मार करेगा मद्द्देश का यह हमारे मद्द्द्देश का निर्मार करेगा और इसका ही अगर भविश्य अंदेरे में होए आज जो मैं कह रहा था कि बुजर्गों की दुनिया कुछ और थी इन बच्चों की दुनिया कुछ और है इन बच्चों की दुनिया कुछ और है आज तो यह इंटरनेट से जुड़ी हुई पीड़ी है आज इन नाजवानों की अपनी सोच है इनकी तरफ है यह कोई ठेका नहीं चाहते यह कोई कमिशन नहीं चाहते यह तो रैवसाई का मौका और अपने हाथों को काम चाहते हैं तभी हमारा नौजवान बचेगा यही सबसे बड़ी चुरोती आज हमारे मद्यप्रदेश में है और मैं तो यही कहना चाहता हूं यही चुरोती हमने सुविकार करी थ आइ मालनपुर कहारी देखा है न कि मालनपुर कहारी अ ओ